बिहार का पहला इंटरनेशनल स्टेडियम यहीं बन रहा है और राजगीर का यह इंटरनेशनल स्टेडियम सिडनी के स्टेडियम के तर्ज पर इसका निर्माण हो रहा है। राजगीर में इस पहाड़ी के गोद में नालंदा यूनिवर्सिटी के इस तरफ में यहाँ पर इसका खेल अकादमी प्लस स्टेडियम का निर्माण कार्य चल रहा है। लेकिन रफ्तार जो है, उस रफ्तार को देख करके ऐसा लगता है कि अभी और चार पाँच साल आपको इंतज़ार करना होगा। पिछले साल जब हम वीडियो बनाए थे तो जहाँ पर हमने इसका काम देखा था, अब भी काम वहीं तक है और जिस रफ्तार में काम हो रहा है हमने बता ही दिया कि और चार पाँच साल इंतजार करना पड़ेगा। ऐसे में राज्य सरकार को चाहिए कि अपने मॉनिटरिंग में अगर फंड का यहाँ दिक्कत है तो फंड दे करके इस स्टेडियम को तैयार कराएं ताकि खेल प्रेमियों के लिए एक स्टेडियम यहाँ बनकर तैयार हो जाए और बिहार में भी क्रिकेट जैसे खेल का आयोजन होने लगे। लगभग 90 एकड़ के क्षेत्र में 800 करोड़ की लागत से इस Rajgir International Stadium और खेल अकादमी का निर्माण कार्य होना है, जिसके लिए कुछ ऐसा स्वरूप बनकर के तैयार होगा। और आपको अगर एरियल व्यू में देखिए तो ये जो खेल अकादमी है, खेल अकादमी वाले एरिया में अभी लगता है कि कंस्ट्रक्शन कुछ दिख रहा है, लेकिन क्रिकेट स्टेडियम का ये जो पार्ट है इसका काम पिछले साल की ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, जितना काम हुआ था अभी भी इस साल की तस्वीरों में भी आप देख लीजिए काम लगभग वहीं तक है, कुछ बदलाव बहुत ज़्यादा कुछ नहीं हुआ है। ऐसे में बिहार में खेल प्रेमियों को और इंतजार करना होगा जिस रफ्तार में काम हो रहा है। ये खेल अकादमी के 2022 की तस्वीरें हैं, जब हमने शूट किया था देखिए उस समय काम कितना हुआ था, लेकिन इसका काम अब आगे बढ़ता हुआ कुछ इस तरह इस साल दिखाई दे रहा है, जहां आप साफ-साफ देख सकते हैं कि ये बिल्डिंग्स जो है अब फाइनल फिनिशिंग मोड में है, जिस पर रंगाई का भी काम ऊपर हो रहा है। वहीं ये अंदर वाला जो स्टेडियम है जिसमें हॉकी या कोई और गेम खेले जाएंगे उसका काम भी फाइनल स्टेज में है और बाकी गेम के लिए भी कोर्ट तैयार हो रहा है। राजगीर में बन रहे क्रिकेट स्टेडियम और खेल अकादमी के काम की अगर जाने तो दैनिक भास्कर में छपी खबरों को अगर देखा जाए तो अब तक जो है क्रिकेट स्टेडियम का मात्र 32% काम हुआ है। वहीं डायरेक्टरेट बिल्डिंग का 98 और deputy director building 98, transit hostel का 91, गर्ल्स हॉस्टल 89%, डाइनिंग हॉल 87, मेन रिसीविंग स्टेशन 96 समेत बाकी और जो हॉकी ग्राउंड है उसका 41% और दूसरे सेक्टर में जो काम देख रहे हैं उसमें 50% से नीचे कई काम दिखाई दे रहे हैं। कुल मिलाकर के अगर एवरेज जान लिया जाए तो पूरे इस प्रोजेक्ट का लगभग 48 से 50% काम अब तक हुआ है और बाकी काम बाकी है। मैंने कहा ही है कि अगर यह बनकर तैयार हो जाता है यानी सारे काम हो जाते हैं तो खेल प्रेमियों के लिए या खिलाड़ियों के लिए यह मक्का मदीना हो जाएगा। इस पूरे परिसर में अगर कहीं काम फिनिशिंग मोड में दिख रहा है तो इधर ही दिख रहा है, जहाँ ये देखिए जो भी स्टेडियम अंदर में खेल अकादमी के लिए बनना है वो बन गया है। उधर कोर्ट भी तैयार हो रहे हैं जहां बाकी खेलों का प्रैक्टिस होगा और इसी के बगल में यहाँ ये वाला क्रिकेट स्टेडियम का निर्माण हो रहा है, जिसका काम देखिए महज 25 से 30% के आसपास हुआ है।
इसका निर्माण शापूरजी पालनजी नाम की कंपनी कर रही है और बिहार में ऐसे और दो तीन परियोजना का का काम शापूरजी पालनजी को मिला हुआ है। हाल ही में हमने सुना था कि इसको डिबार, बिहार सरकार ने इस कंपनी को डिबार कर दिया था। फिर ये कंपनी हाईकोर्ट गई, हाईकोर्ट में केस जीतने के बाद दोबारा से इसका काम का एलोकेशन हुआ और उसमें एलोकेशन में कहा गया कि 30 मार्च 2024 तक, यानी 2024 तक इसको बना करके वो तैयार कर लेंगे और फिर बिहार में भी क्रिकेट जैसे अंतर्राष्ट्रीय खेलों का आयोजन होने लगेगा। लेकिन फिलहाल जो काम हुआ, जिस जितना काम हुआ उसको देख करके हम कह सकते हैं कि अब भी खेल प्रेमियों को लगभग चार पाँच साल इंतजार करना पड़ेगा। आपको बता दें कि सामने में वो खेल अकादमी का निर्माण हो रहा है जिसके कुछ बिल्डिंग बन गए हैं, बाहर से रंगाई भी उसका हो गया और इसी के बगल में अपना पहला नेट जीरो कैंपस वाला इंटरनेशनल नालंदा विश्वविद्यालय है जो उठ खड़ा हुआ है फिर से अपने पुराने अक्स को लेकर के, जिसकी कई तस्वीरें आपने हमारे चैनल पर देखा है। और फिलहाल आपको बताया कि इस तरफ में जो स्टेडियम बन रहा है उसका काम बता ही दिया कि जिस रफ्तार में है अगले चार पाँच साल और इंतजार करना पड़ेगा। तो अखबारों की अगर माने तो लगभग 50 परसेंट के आसपास इसका काम अभी हुआ है, 50 परसेंट काम अभी और बचा हुआ है अखबारों की रिपोर्ट्स की माने तो। हमने बता ही दिया कि लंबे एकड़ के क्षेत्र में लगभग जो है 800 करोड़ की लागत से खेल परिसर है। इसमें हॉकी के लिए स्टेडियम बनना है, फुटबॉल के लिए स्टेडियम बनना है, क्रिकेट के लिए स्टेडियम बनना है, खेल अकादमी बनना है, हर तरह के खिलाड़ियों को रहने का अरेंजमेंट होगा, इसमें हॉस्टल्स बन जाएंगे और जो है वो यही प्रशिक्षण होगा। और बिहार का पहला खेल अकादमी बन रहा है यहाँ में। अगर ये बना तो समझ लीजिए खेल प्रेमियों के लिए या खिलाड़ियों के लिए एक मक्का मदीना हो जाएगा ये। और जैसे जैसे इसका काम आगे बढ़ रहा है उन तस्वीरों के साथ हम जुड़ रहे हैं। लेकिन फिलहाल आपको बता दें कि और चार पाँच साल आपको इंतजार करना पड़ेगा राजगीर के स्टेडियम को बना हुआ देखने के लिए। इसी तरह का और वीडियोज़ को यूट्यूब पर देखने के लिए Way4U को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप हमें फेसबुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को Like कीजिए। इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी हमारी आपसे मुलाकात होती है, आप चाहे तो वहाँ हमारे साथ जुड़ सकते हैं। धन्यवाद।